शो का पहला एलिमिनेशन शो से कौन हुआ बाहर? नॉमिनेशन में थे 5 सदस सल्मान खान के पॉपिलर शो बिक बोस एतीन का पहला वीकेंड का बार टेलिकास हो चुका है और देखते ही देखते चरजाओं का विशे भी बन गया है दरसल शो से कोई बाहर हुआ है जिसका नाम जानकर आपको लगेगा तकड़ा चटका घर से पेकर होने के लिए 5 सदस्य को नॉमिनेट किया गया था जिसमें चाहत पांडे, गुनरतन अविनाश, करन वीर और मुसकान का नाम शामल था ख्याई शो से इनमें से कोई बाहर नहीं हुआ है, बलकि कंटेस्टन गुनरतन का पेट डॉंकी गदराज को शो से बाहर कर दिया गया है येस, you heard that right बीते कुछ समय से लगातार डंकी गदराज को लेकर कॉंट्रोवर्सी चल रही थी अनिमल राइट संस्ता, पीटा ने इंटरेंट्मेंट परपस के लिए डॉंकी का इस्तमाल करने पर नाराजगी वेक्त की थी साथ ही उन्हें शो से हटाने के लिए भी कहा था ऐसे में डंकी गदराज को रिलीस कर दिया गया है और इसी के साथ वो बिग बॉस से बाहर होने वाले पहले कंटेस्टिंट भी बन गए है खैर कदराज के इस इविक्षन पर लोगों के काफी इंटरेसिंट कॉमेंट सामने आ रही है कई लोग तो इस आक्ट को काफी अच्छा बता रही है तो कुछ लोग ये भी कह रही है कि गदराज को शो में प्रॉपर खाना मिल रहा था और देख भाल भी हो रही थी इतना ही नहीं एक यूजर ने तो ये तक कॉमेंट कर दिया कि शिट यार मुझे इससे ट्रोफी क्यों उमीद थी वेल कि आप भी कतराज को बिग बॉस एटी में मिस करेंगे इस बात की राए हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर दें